तो दोस्तों अगर अभी आप अपने Yt studio को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद एनालिटिक्स में आपको यहाँ पर नीचे एक रियल टाइम डेटा का ऑप्शन मिलता है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक मैसेज आपके Yt studio में दिखा रहा होगा, कुछ इस तरीके से जो मुझे भी यहाँ पर दिखा रहा है। आखिर ये मैसेज है क्या, आपके Yt studio में क्यों देखने मिल रहा है, और यहाँ पर आपकी जो वीडियो पे व्यूज़ आ रहे हैं क्या इस पर इससे कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आ सकती है, और यहाँ पर जो है इसको सॉल्व कैसे करना है, ये तीनों चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ये है क्या और आपके Yt studio में क्यों देखने मिल रहा है। तो यहाँ पर लिखा क्या है, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर पढ़ के बता देता हूँ और इसको समझा देता हूँ कि इसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर लिखा है we are experiencing issues with the system for real time data, this may causes inaccurate views count and report of a video performance, we are working on the issue. इसका मतलब है कि YouTube जो है उन्हें कुछ एक्सपीरियंस हो रहा है इशू का, जिससे कि आपकी जो रियल टाइम डेटा है उसमें कुछ इशू यहाँ पर उन्हें मिल रहा है। कि यहाँ पर आगे और लिखा है कि यहाँ पर जो आपके यहाँ पर वीडियो पे व्यूज़ आ रहे हैं, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर मेरी इतनी सारी वीडियो पे व्यूज़ आ रहा है, ये सारा कुछ यहाँ पर जो है ना टोटल यहाँ पर काउंट होकर जो ये मुझे यहाँ पर दिखाना चाहिए, इसमें कोई इशू आ रहा है, मतलब इसमें जो है इनएक्यूरेट, मतलब यहाँ पर जो है सही तरीके से काउंट नहीं हो रहा है। यहाँ पर मेरे जितने भी व्यूज़ आ रहे हैं वीडियो पे अड़तालीस घंटों में यहाँ पर प्रॉपर तरीके से काउंट यहाँ पर नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से ये मैसेज जो है आपको अपने Yt studio में देखने मिल रहा है। जैसे कि अगर उनके अड़तालीस घंटे में एक मिलियन व्यूज़ आ रहे हैं तो यहाँ पर उन्हें जो है ना सही तरीके से व्यूज़ यहाँ पर देखने नहीं मिल रहा है। तो काफ़ी लोगों को ये इशू चल रहा है, तो जिसकी वजह से यूट्यूब ने जो है ना सभी के Yt studio में ये जो है मैसेज यहाँ पर शो हो रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यूट्यूब बोल रहा है कि हम इस पर वर्क कर रहे हैं इस इशू को सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पर आपको मैंने बता दिया कि ये आपके Yt studio में क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो रियल टाइम व्यूज़ है ना वो यहाँ पर सही तरीके से काउंट नहीं हो रहा है। अब बात करते हैं कि आपके जो यहाँ पर वीडियो पे व्यूज़ आ रहे हैं उस पर कोई यहाँ पर फ़र्क पड़ सकता है या नहीं पड़ेगा, क्या व्यूज़ डाउन हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपके व्यूज़ जो आ रहे हैं ना उस पर यहाँ पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, जैसे ही रिफ्रेश करूँगा यहाँ पर जो है व्यूज़ बढ़ रहे हैं। व्यूज़ मतलब आ रहे हैं, खाली ये जो शो कर रहा है ना ये खाली इसलिए शो कर रहा है कि काफ़ी लोगों को ये दिक्कत आ रही है, उसकी वजह से यहाँ पर जो है ना ये मैसेज यहाँ पर शो कर रहा है। बाकी आपके जो व्यूज़ आ रहे हैं ना उस पर आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर देखने नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं कि इसे सॉल्व कैसे करना है। तो यहाँ पर आपको जो है ना इसे सॉल्व करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये यूट्यूब द्वारा दिया गया बग है। यहाँ पर एक इसे आपको किसी भी प्रकार से सॉल्व नहीं करना है, ये आपको इसे छेड़छाड़ बिल्कुल नहीं करना है। काफ़ी सारे नए यूट्यूबर्स क्या करते हैं कि ये जो उनके Yt studio में दिखा रहा है तो अपने Yt studio को अनइंस्टॉल कर देते हैं, उसका क्लियर डेटा कर देते हैं, सब कुछ करके देख लेते हैं, फिर भी ये नहीं जाता है, क्योंकि ये यूट्यूब की तरफ से आया है। तो ये यूट्यूब जो है इससे खुद अपने आप बारह से चौबीस घंटे में यहाँ पर हटा देगा। आपको यहाँ पर करने की बिल्कुल भी कुछ भी करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बाकी मैंने आपको बता दिया कि ये क्यों यहाँ पर आपके Yt studio में आ रहा है, इससे आपके चैनल पर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।